प्रदेश के मुखिया डॉक्टर मोहन यादव राजधानी भोपाल के शास्त्री नगर में बुजर्गों के बीच पहुँचे उन्होंने बुजर्गों के आईश्मान योजना के संकल्प पत्र बरवाए और साथ ही CM मोहन यादव ने कहा कि 70 साल से ज्यादा उम्र के बुजर्ग वो चाहे किसी भी जाती के हो उन सभी बुजर्गों को आईश्मान योजना का लाभ मिलेगा साथ ही CM ने कहा कि बुजर्ग ये फॉर्म भरकर PM मोधी की गैरंटी का हिस्सा बनेगी हमारी सरकार ने इसमें एयर एंबुलेंस की भी सुविधा दी है बेमारी में मदद देना रामबाड है दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं जिसने ये सुविधा दी है साथ ही उन्होंने चुनाव के अगले दो चरणों में 29 पार के संकल्प को पूरा करने की अपील की CM मोहन ने कहा कि मध्यप्रदेश डबल इंजन की सरकार में तेजी से बढ़ेगा बुक्षमती डॉक्टर मोहन यादाओ आज यहां पर पहुंचे दिरू फार्म भरवाने के बाद अब जो युजना का सुबारंभ है वो खासतोर से हम देख रहे हैं कि लोगों में ज्यादा से ज्यादा उत्साय पैदा हो और वो इस युजना का लाब ने इसको लेकर परिवार के पास ही पहुचे अब आज मुख्यमंत्री भी आपके घर पर आये थे फार्म भरवाया कौन सा फार्म है वो कहरें कि अब सतर साल से ज्यादा के जो लोग है उन्हें भी आईश्मान युजना का लाब मिलेगा मदलब पांच लाग रोपे तक का इलाज मुफ्त में मिलेगा तो कैसी युजना कि मुख्यमंत्री फार्म भरवाने आये थे हां अच्छी बात है अब सुबे से खुस हो रहे थे हमारे गर कोई आ रहे है ऐसे लोगों के लिए फायदा होगा जो इनकी आई भी आदी जादा है 17 साल से जादा है तो वो भी आप एलाज करा तो अच्छी बात है तो इतने तो कैसी बात कैसी यूजना है अच्छी ए बीजेपी डालेंगे बोटी हम डलेंगे तक आपको फरीगा इलाज नहीं मिलता था पांस लाग तक का लेकिन आप फाइम बारा चुका है तो मिलेगा तो चेहरे पर खुसी है बिलकुल खुछी है खुछी है खुछी की बात है त कि जिनकी आए ज़्यादा है जो इंकम टेक्स बढ़ते हैं वो इसी उजना में सामिल नहीं थे लेकिन अब सब को सामिल कर दिया है तो अच्छा लगा एकि अच्छा लगा बिलुट आपकाम अच्छा हो रहा है काम भी अच्छा लगा हमको और आगे अपन वो करते ही रहेंग साथ में एसनली पुर्सोतों मिश्रा के साथ सुरसर्मा बंसली उस भुपाल